जो नेताओं के ऊपर हिंसा को प्रमोट कर देते हैं, क्योंकि अमेरिका में ऐसा हुआ इसलिए देश में बीजेपी सवाल उठा रही है कि इसी तरह के बयान तो विपक्ष दे रहा है कि लोकतंत्र समाप्त हो जाएगा, संविधान समाप्त हो जाएगा, चुनाव नहीं होंगे। 40 सेकेंड्स।
देखिए, ये एक गलत कंपैरिजन है, ये ये कंपैरिजन होना ही नहीं चाहिए। बीजेपी के ऊपर हम ये इल्ज़ाम इसलिए लगाते हैं क्योंकि बीजेपी संघ का माउथपीस है, संघ का अपना एक हिंदू राष्ट्र का एजेंडा है। बहुत से डेविएशंस जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल्स के अगेंस्ट हैं। फार्मर्स का एक बिल पारित हुआ, सी ए एन आर सी है जिसको हम secular ethos of the constitution के खिलाफ मानते हैं, तो वो उसकी डिबेट के अंतर्गत हम लोग कहते हैं और इसी कॉन्स्टिट्यूशन में रह करके पीसफुली लड़ते हैं। लेकिन खतरा किसको है? मोदी साहब को नहीं है, खतरा तो प्रियंका गांधी को है, जिस जिन, जिनके परिवार में मिसेस इंदिरा गांधी का असैसिनेशन हुआ टेररिस्टों द्वारा, उसके बाद तमिल एलम के आतंकवादियों द्वारा राजीव गांधी का असैसिनेशन हुआ, उस प्रियंका गांधी को ये मोदी सरकार कोविड के बीच में कहती है कि बंगला खाली करो और जाकर के वो प्राइवेट एक अपार्टमेंट में अपने रह रही हैं। तो सुरक्षा चाहिए किसको? क्या गांधी परिवार को सुरक्षा नहीं चाहिए? मोदी से ज्यादा खतरा आज भी गांधी परिवार को है इन और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से जिन्होंने उन्हीं के पूर्वजों को मारा। तो ये ट्रंप के एक हादसे को लेकर के मोदी साहब अगर अपने आप को विक्टिमाइज दिखाना चाहते हैं और भाजपा ऐसी बैटिंग करना चाहती है तो ये कंपैरिजन ही गलत है।
नहीं, मोदी साहब ने तो नहीं दिखाया विक्टिमाइज। जी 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 शहजाद पूनावाला, क्या बीजेपी इस पर सस्ती पॉलिटिक्स कर रही है?
तो ये कंपैरिजन ही गलत है।
जैसा पवन खेड़ा कह रहे हैं, कांग्रेस पार्टी के जो मीडिया चीफ है वो कह रहे हैं कि बीजेपी सस्ती पॉलिटिक्स कर रही है और आप लोग इस पर सिंपैथी क्रिएट करना चाहते हैं।
देखिए, हम तो इस पूरे मामले में शिकार है, हम तो इस पूरे मामले में पीड़ित है और पूरी दुनिया में जो एक इस्लामो लेफ्ट लिबरल कबाल नेक्सस काम करता है, देश बदल जाते हैं, नेता बदल जाते हैं, स्क्रिप्ट वही की वही है। ट्रंप के बारे में कहना ये हिटलर है, ये तानाशाह है, ये आएगा तो चुनाव खत्म, संविधान खत्म, ये रिपब्लिकन पार्टी के नेताओं ने ऑन एयर कहा और यही भाषा यहाँ पर भी इस्तेमाल की गई। खड़गे जी ने कहा ना चुनाव खत्म हो जाएंगे, राहुल गांधी ने कहा ना संविधान खत्म हो जाएगा। उसके बाद डायरेक्ट हिंसा की अपील करना, डायरेक्ट हिंसा के लिए उकसाना, एक नहीं, अरे भाई मैं आपको बता देता हूं, सुनिए
किसने करी डायरेक्ट हिंसा की अपील? नहीं, किसने करी? नहीं नहीं, यू नेम देम. अगर आप
ये जो नरेंद्र मोदी अभी भाषण दे रहा है, मैं आपको बता रहा हूं,
ये बाइट हमने सुनाई,
सुन लीजिए,
छह महीने बाद, सात आठ महीने बाद ये घर से नहीं निकल पाएगा। हिंदुस्तान के युवा, हिंदुस्तान के युवा इसको ऐसा डंडा मारे।
ये एक बयान है, मैं आपको और बयान सुना लेता हूं, सुनिए।
मोदी तेरा वही हाल होगा कि अब क्या बोलेंगे कि जैसे कुत्ते की मौत होती है ऐसे नरेंद्र मोदी की मौत होगी। ये भी मैं आपको बोलना।
कुत्ते की मौत होगी, लाठी डंडे मारेंगे, और सुना दूं हिटलर की मौत मरेगा, कब्र खुदेगी मोदी की, ऐसे कई बयान है।
जी जी जी,
और मैं आपको और दो तीन उदाहरण देता हूं। पटना का 2013 का ब्लास्ट आपको याद होगा, जब ये ब्लास्ट रैली में हुआ, नीतीश जी की सरकार थी, सुन लीजिए अमीश जी, नीतीश जी ने तो खंडन करके अपने कार्यक्रम रद्द करके वो आए उस जगह पर, परंतु दिग्विजय सिंह ने कहा ये स्वयं भाजपा के लोगों ने करा है।
तब नीतीश जी की सरकार थी जिसकी जिसकी सपोर्ट से आज सरकार है आप लोगों की।
उसके बाद कन्विक्शन किसकी हुई? इंडियन मुजाहिदीन की और सिमी की।
सच बोल रहा हूँ, झूठ बोल रहा हूँ? 2018 में Bhima Koregaon plot to assassinate prime minister, उनको सभी लोगों को इकोसिस्टम ने डिफेंड किया लीगली मॉरली, झूठ बोल रहा हूं क्या? 2022 में जब पंजाब में सिक्योरिटी लैप्स हुआ, हाउस द जोश किसने कहा? यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष श्रीनिवास ने। मैं सच बोल रहा हूं, झूठ बोल रहा हूं? और मैं कह रहा हूं, देखिए दुनिया भर में पैटर्न।
लेकिन मेरा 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 एक सवाल है शहजाद, क्या इस पर सस्ती राजनीति होनी चाहिए? क्योंकि ये नेताओं की सुरक्षा की माल है, चाहे अखिलेश यादव जी हो, चाहे प्रधानमंत्री मोदी जी हो, चाहे राहुल गांधी जी हो, चाहे सोनिया गांधी हो, चाहे गृह मंत्री अमित शाह हो, राजनाथ जी हो, जेपी नड्डा हो, चाहे आप हो, सबकी सब सुरक्षित रहने चाहिए। मतलब इसमें तो कोई दोराई नहीं है। मतलब इसमें क्या सस्ती राजनीति?
सस्ती राजनीति मैं आपको बताता हूं।
जी,
अभी इन्होंने कहा कि इंदिरा जी के साथ जो किया गया उसके बाद प्रियंका वाड्रा जी की सुरक्षा को लेकर, प्रियंका वाड्रा जी हो, राहुल गांधी जी हो, उनके परिवार को अभी भी Z plus with ASL, मतलब सुनिए ना, एसपीजी तो, एसपीजी तो केवल प्रधानमंत्री को मिलती है, एसपीजी तो देवेगौड़ा जी के पास भी नहीं थी, वो तो पूर्व प्रधानमंत्री थे, एसपीजी तो देवेगौड़ा और अनेकों परिवार के पास नहीं थी, परंतु उनके पास वही सिक्योर, सुन लीजिए सर, नहीं वो आसमान से नहीं टपका है, और मेरी बात हो जाने दीजिए।
पर एसपीजी नहीं है उनके पास, पर गांधी परिवार तो अलग है जी।
अमित शाह जी की सिक्योरिटी कम है क्या? वही अमित शाह जी की सिक्योरिटी आज गांधी परिवार के पास है। राजनाथ जी देश के डिफेंस मिनिस्टर, जो सिक्योरिटी उनके पास है वही गांधी परिवार के पास है। पर सवाल वो नहीं है। अभी उन्होंने इंदिरा जी का जिक्र किया, इंदिरा जी को जिन्होंने मारा था उन तत्वों ने कहा था एक आंदोलन के दौरान, जैसे इंदिरा को ठोका है वैसे मोदी को ठोकेंगे। उनके समर्थन में कौन उतरा है? उनके समर्थन में ये वामपंथी उतरा है।
ठीक है, मैं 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 एक एक सेकेंड
इसीलिए मैं कह रहा हूं कि, और मुझे आखिरी बात 10 सेकंड रखने दीजिए, मैं आखिरी बात कह रहा हूं।
जी जी
देखिए ये process of delegitimization and dehumanization, अपने अपोनेंट को 10 सेकंड और, 10 सेकंड और, पूरे 10 सेकंड और, वो चीखते रहेंगे 10 सेकंड और, मेरी बात एक बार कंप्लीट पूरी हो जाने दीजिए।
okay जी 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 विवेक लगातार बोल रहे हैं।
नहीं नहीं, चीख नहीं रहे हैं, किसानों को खालिस्तानी आपने कहा था सर, हमने प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ वायलेंस को कभी जस्टिफाई नहीं किया।
एक कहना, अरे भाई देखिए अमीश जी, मैं, मुझे जब 10-10 बार इंटरप्ट किया जाता है मेरा फ्लो ही नहीं बन पाता आपके शो में। मैं अपनी बात पूरी कर लूं अमीश जी, उन्होंने लगातार नॉन स्टॉप बोला।
donald trump ने अपने संसद भवन पे जब वो हमले थे तो खड़ा हुआ था वहां पर।
अमीश जी मेरे साथ अन्याय मत कीजिए आप, मेरे साथ एक बार मेरी बात, एक बार एक पूरा स्टेटमेंट हो जाने दीजिए, मेरे पास 50 इंटरप्शन हो गए।
नहीं नहीं अन्याय नहीं हो रहा। Okay okay Vivek Vivek okay Vivek hold on thirty okay okay बोलिए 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 जी।
मैं केवल इतना कह रहा हूं कि जो process of delegitimization and dehumanization किया जाता है नॉन लेफ्ट के साथ, जिसका मैं आपको उदाहरण देता हूं, रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि जनता राक्षस है जो बीजेपी को वोट करती है। मतलब आप सीधे सीधे के राक्षस के साथ क्या होता है, उसको समाप्त करते हैं ना। यही चीज हिलरी क्लिंटन ने कहा बास्केट ऑफ डिप्लोरेबल्स, मतलब कि पूरा वोट बैंक ही इनका ऐसा है, हिंदू हिंसक है, अगर कोई हिंसक होगा तो दूसरी प्रतिक्रिया क्या होगी हिंसक व्यक्ति के साथ, उसको मारेंगे। तो ये जो डीलेजिटिमाइजेशन है ये लेफ्ट की लोग करते हैं नॉन लेफ्ट के साथ।
ओके, ये तो आप अब अब अलग टेरिटरी में लेके आ गए। मेरे को मेरे को मेरे को सुनील यादव की भी राय लेनी है, तहसीन पूनावाला भी हाथ खड़ा कर रहे हैं, वो भी।